कार सेवकों की हम बात कर रहे थे, क्या आपको लगता है कि मैं कुछ कार सेवकों से मिला अपनी कार्यक्रम के दौरान और उन सबकी आंखों में आंसू थे और, अ, काफी संतों से मिला तो उनकी आंखों में भी आंसू थे। मुझे तो लगता है कि जब, अ, भगवान अपने घर अपने महल पहुंचेंगे तो लगता है उस दिन उनका श्रृंगार जो है वो खुशी के आंसुओं से होगा, अनुरागों से होगा खुशी के।
जब, जब कोई व्यक्ति किसी आंदोलन को, किसी विचार को अपना जीवन बना लेता है, <clears throat> सर्वोच्च बलिदान भी दिया लोगों ने।
आपको क्या लगता है?
यहाँ इसी सरयू के इसी पुल में, वो पीछे की तरफ पुल है, वहां से लोग कूदे जब गोलाबारी हुई, क्योंकि हम लोग तो रिपोर्टिंग देखते थे।
जी।
उस समय जनसत्ता में लखनऊ एडिशन का जो इंचार्ज थे हेमंत शर्मा, उनकी लाइव रिपोर्टिंग आती थी और हम जनसत्ता पढ़ा करते थे।
जी,
और ताऊ जी की वजह से इस पूरे परिवार से परिचय भी हमारा था।
बहुत बड़े लेखक हैं हेमंत जी।
हाँ हेमंत जी, उनकी रिपोर्टिंग पढ़ते थे हम लोग। तो उन लोगों का कष्ट अगर आज इस फल तक पहुंचा है तो उनकी प्रसन्नता स्वाभाविक है।
राम को लेकर, अ, जिस तरह से पिछले कुछ दिनों में बातें हुई वो एक अलग जगह है, अलग बात है, लेकिन आज में, आज के युग में राम का तात्पर्य क्या है आज की जनरेशन के अंदर आपके शब्दों में, क्योंकि वो आज का युवा जरूर जानना चाहेगा।
देखिए, जितने बच्चे यहाँ बैठे हैं, युवा बैठे हैं, जो देख रहे हैं, जय जय श्री राम, जय जय सिया राम, ये जो नारा है ये लगाना तब तक व्यर्थ है जब तक आपके जीवन में राम का आचरण नहीं है। राम का आचरण क्या है कि पिता ने कहा राज्याभिषेक नहीं, जंगल चला जा, कोई प्रश्न नहीं। मां ने पूछा बेटा क्या हो गया, तो बेटे ने कहा कि पिताजी ने मुझे जंगल का राज्य दे दिया। ये नहीं कहा छीन लिया, राज्य दे दिया। पिता दीन मोहि कानन राजू, जही सब भांति मोर बड़ काजू। जहां मेरे सब बड़े काम मेरी प्रतीक्षा कर रहे हैं। बेटा हो तो राम जैसा, भाई हो तो राम जैसा, मित्र हो तो राम जैसा, पति हो तो राम जैसा, और राजा हो राम जैसा। बहुत धन्यवाद।
बहुत सुंदर बात बोली कि मित्र हो राम जैसा, पति हो राम जैसा, व्यक्ति हो इंस-, अ, इंसान हो तो राम जैसा, लेकिन राम जैसा बनना बहुत कठिन है, कोई बन ही नहीं सकता।
नहीं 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 नहीं, राम ने कोई, अ, चमत्कार नहीं करा जीवन में कि यूं करके उठाया तो इधर से कुछ निकल आया। नहीं, एक सामान्य मनुष्य जिस तरह लड़कर जूझकर सत्य के मार्ग पर चलकर असत्य को पराजित कर सकता है, भगवान के जीवन में वो सब कुछ हुआ है। पत्नी के अपहरण पर एक सामान्य मनुष्य की तरह भगवान रोए हैं। इतने बौराए हैं कि पशु पक्षी से पूछ रहे हैं, हे खगमृग, हे मधुकर श्रेणी, तुम एक एक पंक्ति जनता बोलती है और वो कहते हैं कि राम को कैसे निकालेंगे। रक्त है राम, मज्जा है, इस देश का डीएनए है राम, इसको कैसे निकाल दोगे आप?
लेकिन अब तो अयोध्या के बाद काशी और मथुरा की भी बात होने लग रही है।
अयोध्या के बाद काशी बाद नहीं, मेरा कहना यह है कि इस देश में ऐसी समझ विकसित होनी चाहिए। मैं तो ये भी चाहता था कि पहले भी ये समझ विकसित होती, राजनीति ने नहीं होने दी कि देश के सारे वरिष्ठ नागरिक दोनों पक्षों के, इस्लाम मानने वाले हमारे मित्रों के पक्ष के भी और हमारे पक्ष के भी, शंकराचार्यगण, धर्मगुरु, जगत चेतना के लोग, वे सब इकट्ठे हों, 20 दिन 25 दिन चर्चा करें और जाके सुप्रीम कोर्ट में खुद कह के आए दोनों पक्ष कि साहब इन पॉलिटिकल पार्टीज को फायदा मत लेने दो, सबको पता है राम कहां पैदा हुए, सबको पता है कृष्ण कहां पैदा हुए, सबको पता है कि काशी किनके लिए है।
जी,
हम स्वतः ही ये जगह खाली करते हैं, आइए भगवान का घर है, हम सब मिलके बनाएंगे, आइए, ये काम हो जाना चाहिए।
जी, लेकिन ए, एक।